टीला मोहल्ले में एक मकान से मिले चार तमंचे, एक हथगोला मिला है। थाना दक्षिण पुलिस ने तीन किराएदारों से की पूछताछ तो उन्होंने जताई अनभिज्ञता। मामले में एसएसपी आशीष तिवारी ने जानकारी और कहा कि जल्द किया जाएगा खुलासा। फिरोजाबाद थाना दक्षिण क्षेत्र टीला मोहल्ले में एक मकान में चार तमंचे व एक हथगोला मिला जिसकी जांच की जा रही है। उक्त सब मिलने पर शक के आधार पर तीन किराएदार लोगों को पुलिस पूछताछ को थाने लेकर आई, जिनसे मामले में जानकारी की गई तो उन्होंने अनभिज्ञता जताई। बताया गया कि थाना दक्षिण क्षेत्र टीला मोहल्ला स्थित एक मकान जो कि किसी परवीन खान का बताया गया है में पुलिस को कुछ अवैध हथियार आदि होने की सूचना मिली, जिस पर मौके पर थाना पुलिस पहुंची। इस संबंध में थाना प्रभारी दक्षिण से जब उनके सीओजी नंबर पर बात की गई तो उनका कहना था कि चार तमंचा मिला है, एक सूतली बम टाइप है, वैसे बम तो नहीं है, कुछ और है जिसकी जांच की जा रही है। तीन किराएदार है जिनसे पूछताछ की गई है, उनको हिरासत में नहीं लिया है, बाकी पूछताछ की जा रही है। तीनों ने अनभिज्ञता जाहिर की है, पूछताछ की जा रही है।
25 नवंबर को फ़िरोज़ाबाद आ रहे हैं।
हथियार में और बम भी सूतली बम मिला था किस तरह की कार्रवाई की गई है क्या है?
तमाम जो व्यवस्थाएं हैं उनका जायजा लेने के लिए फ़िरोज़ाबाद के जिलाधिकारी, एसएसपी, नगर आयुक्त सभी लगे हुए हैं।
देखिए, ये फिरोजाबाद पुलिस की लगातार अवैध शस्त्रों के खिलाफ कार्रवाई चल रही है।
सर, किस तरीके का कार्यक्रम है और क्या तैयारियां प्रशासन की?
उसी क्रम में जो है चार तमंचे और एक हथगोला जो है वो बरामद हुआ है थाना दक्षिण में मोहल्ला टीला से। अब वो किसके द्वारा किया गया है उसमें तुरंत जो है विधिक कार्रवाई की गई है, अभियोग पंजीकृत किया गया है और उसमें अब विवेचना में उसका अनावरण किया जाएगा। अभी रिकवरी हो गई है।
सर अभी इसमें कुछ लोगों को हिरासत में लिया गया कुछ?
हाँ, कुछ लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है और इसका जैसे अनावरण होगा वो अवगत कराया जाएगा, शीघ्र शीघ्र इसका अनावरण किया जाएगा।